तो जय हिंद बच्चों, हमारे पास एक doubt question है और ये है हमारे पास remainder theorem and factor factor theorem से। तो फटाफट देखते हैं इसमें क्या कहा गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन है। So that the this three x plus two is a factor of this polynomial and hence we have to factorize also. तो फटाफट देख लेते हैं कि पॉलिनोमियल प्रूफ करने के लिए हम क्या करते थे, आई मीन फैक्टर है या नहीं वो प्रूफ करने के लिए हम क्या करते थे। सबसे पहले थ्री एक्स प्लस टू को इक्वल टू जीरो रख दीजिए, ठीक है। यहाँ से आप एक्स की वैल्यू निकाल दीजिए तो माइनस का टू अपॉन में थ्री निकलेगा। जस्ट आप इस पॉलिनोमियल में पुट कर दीजिए, अगर जीरो आ गया तो आपके पास फैक्टर है और अगर जीरो नहीं आया तो बस फैक्टर नहीं है। तो मेरे पास पुट कर देता हूँ सिक्स माइनस टू अपॉन में थ्री की पावर क्यूब प्लस में थर्टीन माइनस टू अपॉन में थ्री का स्क्वायर और माइनस का फोर। अब इसको सॉल्व कर देते हैं। सिक्स मल्टीप्लाई, ध्यान समझिएगा जब क्यूब होता है ऑड नंबर होता है ना पावर में तो माइनस बाहर आ जाता है और मल्टीप्लाई करिए, दो की पावर थ्री तो एट हो जाएगा, थ्री की पावर थ्री तो ट्वेंटी सेवन प्लस में थर्टीन मल्टीप्लाई, जब इवन होता है तो माइनस माइनस कैंसिल हो जाता है, प्लस टू टू जब फोर और थ्री थ्री जा नाइन और ये माइनस का फोर। अब इसको सॉल्व कर देते हैं, इसको टू टाइम्स में कैंसिल कर देता हूँ और इसको मैं नाइन टाइम्स में, उसके बाद कुछ कटेगा नहीं, आठ दूना सोलह, सिक्सटीन माइनस का रहेगा और नाइन ऐसे बचा, प्लस में इसको मैं तेरह चौको छप्पन, तेरह चौको बावन, बावन फिफ्टी टू डिवाइडेड बाय में नाइन माइनस का फोर डिवाइडेड बाय में वन, एलसीएम लेकर सॉल्व कर देता हूँ मैं इसको, ये आ जाएगा नाइन माइनस का सिक्सटीन प्लस का फिफ्टी टू माइनस का, और ये कितना आ जाएगा आपके पास एक नाइन नौ चौक छत्तीस, ठीक है। चलो भाई सिक्स सिक्स ट्वेल्व तो माइनस का फिफ्टी टू और प्लस का फिफ्टी टू डिवाइडेड बाय में nine, so overall we get zero upon nine that is equal to zero, ठीक है। न्यूमरेटर में जीरो, डिनोमिनेटर में कुछ भी नंबर हो आपके पास जीरो आने वाला है। अब क्योंकि जीरो आ गया, it means the given polynomial और you can say three x plus two is a factor of this polynomial, खत्म बात, ठीक है। अब ये तो हुआ कि भाई यहाँ फैक्टर है। अब बात आती है कि हमें इसको फैक्टराइज भी करना है, क्योंकि एक क्यूबिक पॉलिनोमियल है तो क्यूबिक पॉलिनोमियल के तीन फैक्टर निकल कर आएँगे। पहला तो यही होने वाला है आपके पास थ्री एक्स प्लस का टू, दूसरा एक और होगा, एक और होगा, इस तरह से आपके पास तीन पॉलिनोमियल देखने को मिलेगा, जितना डिग्री उतना ही इसके फैक्टर्स निकलते हैं। तो फटाफट देख लेते हैं इसको फैक्टराइज अब हम कैसे करेंगे। तो जो भी पॉलिनोमियल गिवन हो, सिक्स एक्स का क्यूब प्लस का थर्टीन एक्स की स्क्वायर और माइनस का फोर, यही था, just let me check once, yes it is. तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक फैक्टर जो अगर आपको पता चल जाए ना, मान लीजिए कि यहाँ पे वैसे तो एक फैक्टर गिवन है कि three x plus two factor है, अभी हमने प्रूव भी किया, अगर ना गिवन हो तब भी हम पता कर सकते हैं बिना इसके दिए हुए। और उसके लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे hit and trial method try करना है। हिट एंड ट्रायल मेथड का काम होता है कि आप एक्स की एक ऐसी वैल्यू चूज करो जिसपे ये जीरो आ जाए, मतलब one minus one two minus two, ऐसे करके जब हम हिट करते हैं, ट्रायल होता है तो पता चलता है कि हाँ भाई आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो ऐसे करके जब हमें एक फैक्टर पता चल जाता है, लेट से मैंने बोला कि इस पॉलिनोमियल की value x is equal to two पे क्या आ गया, जीरो आ गया, तो इसको मैं अंदर लाऊँगा x माइनस टू और इक्वल टू में जीरो बचा दिए, जो x माइनस टू आया वो आपके पास एक फैक्टर निकल कर आ जाता है, किसका, इस पूरे गिवन पॉलिनोमियल का। बस उसके बाद का स्टेप बताता हूं मैं आपको क्या करना है जब आपको एक फैक्टर पता चल जाए।
एक फैक्टर से बाकी फैक्टर निकालना बहुत ज़्यादा आसान है। तो फटाफट आपको उसके बाद का जो काम होता है वो होता है इसको डिवाइड करना। यस, आपको एक बार फैक्टर पता चलिए, उसके बाद आपको डिवाइड करना होता है। तो जो भी एक फैक्टर होता है, जैसे कि अभी हमें पता है थ्री एक्स प्लस टू इसका फैक्टर है। अब आपको क्या करना है, इसको लॉन्ग डिवीजन मेथड, अगर आपको नहीं आता तो एक सेपरेट वीडियो मैंने आपको बनाकर इसी प्लेलिस्ट में डाल दिया है, तो प्लीज एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। तो मेरे पास देखिए, इससे इसको जब डिवाइड करूंगा तो मेरे पास जाएगा थ्री एक्स, लाना सिक्स एक्स का क्यूब है, तो लॉन्ग और टू एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करूंगा इस वाले को ना, तो सिक्स एक्स का क्यूब हो जाएगा। तो ये आ जाएगा मेरे पास सिक्स एक्स का क्यूब। उसके बाद इधर वाली टर्म से इसको मल्टीप्लाई करूंगा, टू टू जा फोर, फोर एक्स की स्क्वायर आएगी, तो एक्स की स्क्वायर इसके नीचे, जिसका लाइक टर्म्स होगा। साइन चेंज करेंगे नीचे वाले के हिसाब से, तो ये प्लस का माइनस का, ये भी प्लस का, ये भी माइनस का करते हैं, ठीक है। चलो इसको उड़ा दो। यहाँ बच गया मेरे पास नाइन एक्स की स्क्वायर और ये बच गया माइनस का फोर। उसके बाद का क्या काम करना है, तो मेरे पास है थ्री एक्स, लाना नाइन एक्स की स्क्वायर है, तो मैं ले लूंगा थ्री थ्री जा नाइन और एक एक्स भी लूंगा ताकि नाइन एक्स की स्क्वायर बन जाए, और ये हमारा बन चुका है, है ना। उसके बाद टू से जब इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो सिक्स एक्स आएगा, जो कि नहीं मिल रहा है इसके साथ, ये कॉन्स्टेंट नंबर है, इसके नीचे मत लिख देना बिल्कुल भी नहीं, ठीक है ना, उसको बिल्कुल साइड ही रखेंगे। ओके, अब हमने जो लिखा है उसका साइन चेंज करेंगे, ये माइनस का, ये प्लस का है, तो ये भी माइनस का हो जाएगा, और ये तो हंड्रेड परसेंट उड़ने वाला है। एक्स वाली टर्म को आप पहले लिखेंगे माइनस का सिक्स एक्स और ये माइनस का फोर, साइन चेंज किया हुआ लेना आपने। अब फिर से डिवीजन स्टार्ट करेंगे, थ्री एक्स से माइनस का सिक्स एक्स लाना है, no doubt will take minus का टू, तो मेरे पास आ जाएगा माइनस का सिक्स एक्स। उसके बाद क्या मेरे पास टू से जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू से आ जाएगा माइनस का फोर, और ये आ गया प्लस, ये आ गया प्लस, ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, रिमाइंडर आ गया जीरो। हंड्रेड परसेंट रिमाइंडर जीरो आएगा ही आएगा, अगर नहीं आया तो समझना कहीं ना कहीं आपने कुछ ना कुछ मिस्टेक किया हुआ है। रीजन, रीजन हमें पहले से पता है क्योंकि ये इसका फैक्टर है, और फैक्टर है मतलब डिवाइड करके रिमाइंडर मिलेगा ही मिलेगा जीरो, और कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। अब बात आती है सर इसका करने का हमें बेनिफिट क्या मिला, हमें तो फैक्टर नहीं मिला यहाँ से, नो डाउट फैक्टर यहाँ से मिलेगा। ये जो क्वेश्चन हमारे पास निकल कर आया ना क्यू एक्स, टू एक्स की square plus three x minus two, तो यहाँ पे लिख लेते हैं टू एक्स की स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स माइनस का टू, बस यहीं से हमारा काम जो है वो बनने वाला है। मतलब इसको आप अपने को फैक्टराइज करने का है और कुछ नहीं, ठीक है। तो चलिए इसको हम फटाफट क्या करते हैं, फैक्टराइज कर देते हैं। तो मिडिल टर्म आपको आती होगी, नहीं तो क्वाड्रेटिक से भी कर लेना, बट ठीक है मिडिल टर्म यहाँ पे फैक्टराइजेशन के लिए सही रहेगा। तो मैं ले लेता हूँ टू एक्स की स्क्वायर और इसके लिए तोड़ देता हूँ प्लस का फोर एक्स और माइनस एक्स से, है ना, ताकि फोर भी आ जाए और थ्री भी आ जाए। चलो भाई, अब यहाँ से मैंने माइनस टू ऐसे छोड़ दिए, इन दोनों में से कॉमन ले लूँगा तो टू एक्स कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पे एक्स प्लस का टू बचेगा। इन दोनों में कुछ कॉमन नहीं तो माइनस तो है ही, माइनस का वन बाहर आ जाएगा, और यहाँ पे एक्स दोनों का साइन चेंज हो जाएगा क्योंकि नेगेटिव साइन बाहर कॉमन आया हुआ है। Then we can write this as x plus two and also two x minus का वन। तो ये इसका हमने फैक्टराइज कर दिया। फैक्टर, फैक्टराइज करने के बाद हमें यहाँ से कितने फैक्टर्स मिले, दो, और ध्यान रहे एक फैक्टर में ऑलरेडी गिवन था, and that was three x plus two, and now we have x plus two and two x minus का वन। समझ में आ रही होगी बात, ठीक है।
और यही वो तीन फैक्टर है जो जिसकी हम स्टार्टिंग में जिक्र कर रहे थे कि क्योंकि इसकी डिग्री जो है वो थ्री है तो इसके जो फैक्टर्स निकलेंगे वो भी तीन निकलेंगे और आपके सामने वो तीन के तीन फैक्टर तैयार है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को समझ में आया होगा, और अगर ऐसा है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ ही अगर आप इस चैनल पे एक नए स्टूडेंट है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, प्रैक्टिस करते रहिएगा। जय हिंद।